Hello friends, आप सभी का स्वागत एक नेविरे हूं, friends, इस वीडियो के इंदर बात करने हूं, अपने mobile गो कैसे switch up कर सकते हैं, हर एक phone का अलग होता है, तो मेरे पास एक और Infinix का phone है, एक ये है, तो इसे में आपको दोनों में बताने वला हूं, चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले ह हमी क्या करना होगे, जो power button अता है, इसको दबा के रखना होता है, जब इसको दबा के रखेंगे तो आपको ये option आएगा, ठीक है, और नीचे ये लिखा हुआएगा, इसी परकार से दूसरे phone को भी मैं क्या करता हूं, यह on कर दिया हूं अभी, अब इसको मैं पहलो switch up करके बताता हूं ये वाला, जैसे हमने power button दबाया तो आपको ये वाला option आगया, तो इसको हम दबा के रखेंगे इस तरीके से, और ये automatically switch up हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दबा के रखना होता है, तो हर phone का अलग अलग होता है, तो ये infinix में आप इस तरीके से off कर सकते हैं, ठीक ह इस पर click करने, दबा के रखना है, और यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर switch up करने का option है, बस इसको आप इस तरीके से दबा के यहां तक लाएंगे और इसे छोड़ देंगे, छोड़ने के बाद आपका ये जो phone है, और switch off हो गया, तो इसी परकार से आप किसी भी जो की टेकनो या फिर इन्फिनिक्स के phone को इसी परकार से switch off कर सकते हैं, और इसको दबा के रखेंगे तो आपका उससे भी on हो जाएगा, इसको दबा के रखेंगे दुबारा, जैसे कि मान लीजिए मैं इसको इस तरीके से दबा देता हूँ, यह on हो गया, इसी परकार से मैं इसक से switch off या फिर on करते हैं, तो चलिए मिलते हैं सब्सक्राइब के साथ, आई होप कि आपको सब को समझ में आगे होगा, तो इस वीडियो में आपको बताया हूँ कि किस तरीके से switch on और switch off कर सकते हैं, तब तक के लिए मिलते हैं next वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, और ये फोन बस ये on होने ही वाला है, और कुछ ही time में क्योंकि ये थोड़ा expensive phone है, थोड़ा mehengah phone है, ये सस्ता है, ये तो ये थोड़ा से on होने में time ले रहा है, तो finally ये भी हमारा on हो चुका है, और इसी प्रकार से आप भी on कर सकते हैं, और switch off कर सकते हैं, चलिए मिलते हैं इस वे इंटरेश्टिंग वीडियो के साथ तक तक के लिए, नमस्कार and good bye, take care.